Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज हम करने वाले हैं क्लास नाइन्थ की एसएसटी की बुक का फिफ्थ चैप्टर के क्वेश्चन आंसर। तो ये जो लेसन है वो प्रजामंडल व जन जागृति से रिलेटेड है। तो इसमें जो पहला क्वेश्चन है वो लिखा हुआ है कि 1888 में कांग्रेस के इलाहाबाद अधिवेशन में राजस्थान से किन प्रतिनिधियों ने भाग लिया। तो यहाँ पर पहली बात तो क्वेश्चन में ही काफ़ी सारे आंसर बन रहे हैं कि जो कांग्रेस का अधिवेशन है वो 1818 में हुआ था, तो इसमें राजस्थान के किन प्रतिनिधियों ने भाग लिया था। तो इसमें अजमेर से गोपीनाथ माथुर ने, किशन लाल ने व हरविलास शारदा ने। तो यहाँ पर तीन प्रतिनिधियों ने भाग लिया था। तो तीन प्रतिनिधि के नाम कौन कौन से हैं? गोपीनाथ माथुर, दूसरा नाम है किशन लाल, तीसरा नाम है हरविलास शारदा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1919 में राजस्थान सेवा संघ की स्थापना कहाँ हुई? तो जो राजस्थान सेवा संघ की स्थापना है वो वर्धा में हुई थी, और जो वर्धा है वो कहाँ पर है? महाराष्ट्र में। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, अखिल भारतीय देसी लोक परिषद की स्थापना कब हुई? तो इसमें इसका आंसर आएगा 1920 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्थ, किसके प्रयासों से 1945 में डूंगरपुर प्रजामंडल की स्थापना हुई? तो जो डूंगरपुर प्रजामंडल है उसकी स्थापना 1945 में हुई थी। किसके प्रयासों से? तो इसका राइट आंसर होगा भोगीलाल पांड्या के द्वारा, उनके प्रयासों से। फिफ्थ क्वेश्चन है, अंग्रेजी साप्ताहिक पत्र राजस्थान टाइम्स का प्रकाशन कहाँ से आरंभ हुआ? तो इसका आंसर आएगा अजमेर से। और कब प्रकाशन शुरू हुआ था इसका? तो 1885 में। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का राजस्थान पर क्या सकारात्मक प्रभाव पड़ा? यानी कि जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी उससे राजस्थान पर क्या प्रभाव पड़ा था? तो इसका जो आंसर है वो आपको फर्स्ट पेज पर ही मिलेगा। तो आप इसका निशान लगाना चाहो तो निशान लगा लेना, अगर आप चाहो तो इसके हम जो मेन लाइन्स हैं हम वही कर लेते हैं। तो सबसे पहले आप क्या लिखोगे कि राजस्थान में फर्स्ट की सांस्कृतिक व ऐतिहासिक वैभव की अनन आत्मानुभूति जब हिंदी, गुजराती और बांग्ला साहित्य से राजस्थानी चरित्रों के बारे में हुई, तब जनता अपने प्राचीन गौरव के प्रति सजग होगी। यानी कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के कारण क्या हुआ कि जो जनता थी उसमें क्या है, अपने प्राचीन गौरव है जो उसके प्रति वो सजग होगी हो गई थी। इसके बाद सेकंड कि वहाँ पर क्या हुआ कि आर्य समाज की शाखाओं ने भी राजस्थान में स्वतंत्रता के प्रति विचारों को फैलाकर राष्ट्रीय चेतना प्रज्वलित की। इसके कारण क्या हुआ कि जो राजनीतिक जागृति की भावना को विकसित करने के लिए वहाँ पर स्वामी दयानंद सरस्वती और विवेकानंद जी का है महत्वपूर्ण योगदान रहा। इसके अलावा क्या हुआ था कि जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी तो बहुत सारे यानी कि आंदोलन वगैरह हुए थे, जिसके कारण जो लोग हैं उनमें क्या है जन जागृति उत्पन्न होने लग गई थी। यहाँ पर लिखा हुआ है कि छपनियों ने भीषण अकाल के समय अंग्रेजों की ओर से जो उपेक्षाएं बढ़ती गई उनके कारण अंग्रेजों के प्रति क्या है लोगों में विरोध का वातावरण बनने लग गया। अतः जनता के मन में स्वतंत्रता प्राप्ति के विचार बनने उसी समय से क्या है आरंभ हो गए थे। इसके अलावा आप क्या लिखोगे कि जो वहाँ पर यानी कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में काफ़ी सारे पत्र वगैरह भी चलाए गए थे, जिसके कारण जो लोग हैं उनमें राष्ट्रीय भावना को जगाया गया था। इसी के दौरान जो बंकिम चंद्र चटर्जी हैं उन्होंने वंदे मातरम गान से राजस्थान गूंज उठा। इसके अलावा उन्होंने समाचार पत्र, देश हितैषिणी, परोपकार आदि समाचार पत्र हैं उन्होंने भी क्या है राष्ट्रीय भावना की जो जागृति है उसको उत्पन्न किया। इसके अलावा अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति है उसी के दौरान लोगों में काफ़ी सारी क्या है जन जागृति उत्पन्न होने लगी। यानी कि जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति थी भले ही वो असफल रही हो बट उससे लोगों में क्या है एक जोश उत्पन्न हो गया था, वो अपने अधिकारों के प्रति क्या है सचेत हो गए थे। तो आप इतना लिख देना बहुत है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है सेकंड, उसमें लिखा हुआ है कि राजस्थान सेवा संघ के मुख्य उद्देश्य क्या थे और राजस्थान में जन जागृति में राजस्थान सेवा संघ की भूमिका। तो राजस्थान सेवा संघ की स्थापना कब हुई थी और किसके द्वारा की गई थी, सबसे पहले आप ये लिखोगे एंड ये कहाँ पर की गई थी ये। तो आपने अभी जो शॉर्ट क्वेश्चन किए थे तो इसमें आपके जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन के सभी आंसर वैसे आपको मिल जाएंगे। तो यहाँ पर हम देखते हैं राजस्थान सेवा संघ की स्थापना है जो वो यहाँ पर लिखा हुआ है, इसके बारे में हम पढ़ते हैं। तो 1919 में वर्धा में राजस्थान सेवा संघ की स्थापना विजय सिंह पथिक और राम नारायण चौधरी हरिभाऊ किंकर के योगदान से हुई। तो सबसे पहले आप क्या लिखोगे कि राजस्थान सेवा संघ की स्थापना 1919 में हुई थी, कहाँ पर, वर्धा में, किसके द्वारा, विजय सिंह पथिक के द्वारा, राम नारायण चौधरी व हरिभाऊ किंकर के योगदान से हुई। अब उन्होंने पूछा इसका मेन उद्देश्य क्या था, तो इसका मेन उद्देश्य था जनता की समस्याओं का निवारण करना। इसके साथ इसका दूसरा ध्येय मीन्स उद्देश्य, दूसरा ध्येय क्या था कि जागीरदार और जो राजाओं का अपनी प्रजा के प्रति सौहार्दपूर्ण संबंध स्थापित करना। इस माध्यम से राजस्थान में राजनीतिक चेतना का प्रसार हुआ। धीरे धीरे उन्होंने अपनी काफ़ी सारी शाखाएं खोली। उन्होंने अपनी जो शाखाएं हैं वो बूंदी, जयपुर, जोधपुर, सीकर, खेतड़ी, कोटा आदि स्थानों पर खोली। फिर राजस्थान सेवा संघ ने बिजोलिया किसान आंदोलन, बेगू किसान आंदोलन और जो सिरोही और उदयपुर में भील आंदोलन हुए उनका मार्गदर्शन किया। संघ ने बूंदी, सिरोही, उदयपुर में पुलिस के द्वारा किए जाने वाले जो अत्याचार हैं उनको उजागर किया और उनकी आलोचना की। इसी के तहत यानी कि उसके बाद क्या हुआ कि ब्रिटिश सरकार है जो वो राजस्थान सेवा संघ की गतिविधियों से सशंकित थी। इसी कारण उन्होंने 1924 में रामनारायण चौधरी और शोभालाल गुप्त को तरुण राजस्थान में देशद्रोहात्मक सामग्री प्रकाशित करने के अपराध में गिरफ्तार कर लिया।
यानी कि इसमें क्या पूछा गया कि इसकी स्थापना के बारे में इनका मेन उद्देश्य क्या था और उसकी भूमिका, तो आप मेनली यहाँ तक लिख सकते हो, क्योंकि उसके बाद क्या होता है कि जो विजय सिंह पथिक होते हैं उन्हें ही जेल में बंद कर दिया जाता है और काफ़ी जैसे उनके जो सदस्य हैं उनमें मतभेद होने लग जाते हैं, जिसके कारण 1928 और 29 में Rajasthan सेवा संघ है जो वो प्रभावित हो जाती है। तो आप मेनली क्या करोगे कि लिखा हुआ है जहाँ पर कि इन्होंने आ, मतलब जो पुलिस के अत्याचार है उनको उजागर किया और उनकी आलोचना की, तो यहाँ तक आप लिख सकते हो। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन था महात्मा गांधी की भूमिका के बारे में बताना है, तो एक बार हम इसे क्वेश्चन में पढ़ लेते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि Rajasthan की जन जागृति में महात्मा गांधी के जो आंदोलन का क्या प्रभाव पड़ा, यानी कि जो महात्मा गांधी है उन्होंने आंदोलन किया था असहयोग आंदोलन, जिसके कारण जो Rajasthan की जनता थी उनमें भी क्या है प्रेरणा आई और काफ़ी सारी जैसे चेतना जागृत होने लगी, जिसके कारण उन्होंने Rajasthan में इसका प्रदर्शन किया। तो इसी के बारे में हम देखते हैं इसका आंसर। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि सन 1920 में राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का नेतृत्व किसने किया था, महात्मा गांधी जी के हाथों में आ गया था। और 1921 में उन्होंने असहयोग आंदोलन प्रारंभ किया और इसका प्रभाव पूरे भारत पर पड़ा। Rajasthan भी इससे अछूता नहीं था, यहाँ भी लोगों में देश प्रेम की भावना जागृत हुई और राज्य के राज्य में निरंकुश शासन के प्रति तीव्र जो तीव्र रोष उत्पन्न हुआ। तो जोधपुर में एक सत्याग्रही भंवरलाल शराफ ने यानी कि जो झंडा है उसे पूरे शहर में घुमाया। एक तरफ झंडे के महात्मा गांधी की तस्वीर थी तो दूसरी तरफ वहाँ पर स्वराज लिखा हुआ था। उन्होंने भाषण बाजार में एक भाषण दिया जिसके कारण उन्होंने जनता में उत्साह भरा। इसी के साथ क्या हुआ कि जो टोंक राज्य है वहाँ की जनता ने एक सभा कर कांग्रेस के प्रति अपनी सहानुभूति व्यक्त की और असहयोग आंदोलन का अनुमोदन किया। इसके बाद यानी कि जो आप इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट लाइन लिख देना। उसके बाद जो बजाज साहब थे, जमनालाल बजाज, उन्होंने जयपुर राज्य में जमनालाल बजाज ने अपनी राय बहादुर की उपाधि लौटा दी और एक लाख रुपए तिलक स्वराज रोष में सॉरी कोष में दिए। उन्होंने एक हज़ार रुपये सॉरी ग्यारह हज़ार रुपये मुस्लिम लीग को दिए। उन्हें अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की कार्यकारिणी का सदस्य बनाया गया। धीरे धीरे वो जो गांधी जी के काफ़ी समीप आने लगे थे, जिसके कारण क्या हुआ कि बजाज के से प्रेरित होकर Rajasthan के जो दूसरे व्यापारी थे उन्होंने भी क्या है आंदोलन में कांग्रेस का सहयोग देना, आर्थिक सहयोग देना शुरू कर दिया। इसी के साथ क्या हुआ कि जब ये असहयोग आंदोलन चलाया गया था, जिसके कारण आप मेन मेन लाइनें लिख लेना, तो आप सीधा लिख देना कि 1921 में बीकानेर में मुक्ता प्रसाद वकील आदि ने विदेशी कपड़ों की होली जलाई और खादी पहनने का व्रत लिया। बीकानेर में खादी भंडार भी खोला गया और अनेक स्थानों पर जनता में जागृति लाने के उद्देश्य से पुस्तकालय व वाचनालय खोले गए। इस तरीके से आप यहाँ पर इतना लिख देना।
तो आपके जो शॉर्ट क्वेश्चन यानी कि जो वेरी शॉर्ट क्वेश्चन थे और जो शॉर्ट क्वेश्चन है वो हो चुके हैं। एंड आई होप आपको ये समझ में आ गए होंगे, किसी भी प्रकार का कोई डाउट नहीं रहा होगा। लेकिन अगर आपको लगता है कि कोई डाउट है तो आप हमें comment सेक्शन बता सकते हैं, आपका डाउट दूर कर दिया जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान राजस्थान में प्रजामंडल की भूमिका का आलोचनात्मक मूल्यांकन करें। तो राजस्थान में क्या हुआ कि काफ़ी सारे प्रजामंडल की स्थापना की गई थी एंड उनकी क्या भूमिका रही थी इसके बारे में आपको बताना है। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं। तो बहुत सारे प्रजामंडल हैं तो इतना बड़ा आप नहीं कर पाओगे, तो जो मेन बातें हैं आप सिर्फ वही लिख देना जो कि आपका हाफ या एक पेज का आंसर बन जाए। तो यहाँ पर लिखा हुआ कि राजस्थान में प्रजामंडल की स्थापना। तो राजस्थान में स्वतंत्रता संग्राम है जो उसको तीन चरणों में विभक्त किया गया था। पहला चरण उन्नीस सौ सत्ताईस से पहले का, दूसरा उन्नीस सौ सत्ताईस से उन्नीस सौ अठतीस के बीच में और तीसरा उन्नीस सौ अठतीस से उन्नीस सौ उनचास के बीच में। प्रथम चरण है जो वो समाजवादी और मानवतावादी समस्याओं पर केंद्रित था। द्वितीय चरण में उन्नीस सौ सत्ताईस में all India states people's Congress की स्थापना की गई एंड उन्नीस सौ अठतीस में हीरापुर कांग्रेस अधिवेशन के प्रस्ताव पास कर देसी रियासतों में लोगों द्वारा स्वतंत्रता संघर्ष चलाने की बात कही गई। इसके बाद उन्नीस सौ अठतीस के बाद भी विभिन्न राज्यों में प्रजामंडल व प्रजा परिषदों की स्थापना हुई और राजनीतिक अधिकार व उत्तरदायी शासन के लिए आंदोलन शुरू किए गए। प्रजामंडल की स्थापना से पहले बुद्धिजीवी वर्ग ने ब्रिटिश भारत के समान रियासतों में भी प्रजा के अनेक संगठन बनाए थे और ऐसे संगठनों में 1918 में राजपूताना मध्य भारत सभा की स्थापना, 1919 में राजस्थान सेवा संघ की स्थापना की गई थी और 1920 में अखिल भारतीय देसी लोक परिषद की स्थापना की गई थी। तो यहाँ पर लिखा हुआ है प्रजामंडल की स्थापना, तो आप इसमें क्या बात लिखोगे कि मेन मेन बात लिख देना कि सबसे पहले किस प्रजामंडल की स्थापना हुई, जयपुर प्रजामंडल की स्थापना हुई, कब हुई थी, 1931 में, बट इसने राजनीति में प्रवेश 1938 में किया था। इसके बाद मारवाड़ प्रजामंडल की स्थापना हुई 1934 में, फिर कोटा के प्रजामंडल की स्थापना हुई 1938 में। बाद में आप इस तरीके से लिख देना कि 1923 में सिरोही लोक परिषद की स्थापना बम्बई में हुई थी और सबसे लास्ट में यानी कि मेन सिरोही ही है जिसने अपने प्रजामंडल की स्थापना, सॉरी ये लाइन रॉन्ग है, तो आप ये लिख देना कि 1933 में सिरोही लोक परिषद की स्थापना बम्बई में हुई और बीकानेर लोक परिषद की स्थापना जो वो 1936 में हुई। इसके बाद अगर आप कुछ ज़्यादा लिखना चाहो तो जो यहाँ पर जन आंदोलन लिखे हुए हैं इनमें से एक एक लाइन ऐड कर सकते हैं कि जोधपुर प्रजामंडल है जो उसकी स्थापना कब हुई थी और किसके द्वारा की गई थी, तो आप ये चीज़ें लिख सकते हैं। वैसे इतना बहुत है। और इसके अलावा आप यहाँ पे लिख सकते हो कि प्रजामंडल का मूल्यांकन देखना चाहो तो आप ये लिखना कि राजस्थान में प्रजामंडल व लोक परिषदों का जनजागृति में महत्वपूर्ण योगदान रहा था, जिसके कारण उन्होंने अपनी राजनीतिक व सामाजिक समस्याओं के प्रति जनता में चेतना उत्पन्न की।
प्रारंभिक अवस्था में इतनी सफलता नहीं मिली थी, फिर भी जो कार्यकर्ता और नेताओं के जो प्रयास है वो कम नहीं है। राजाओं ने पहले तो प्रजामंडल को गैर कानूनी बताया और नेताओं को जेल में डाल दिया, बट धीरे धीरे क्या हुआ कि जनता में जागृति आने लगी। 1921 में जो राजा थे उन सबने मिलकर क्या है कि नरेंद्र मंडल बनाया, जिसके कारण प्रजामंडल ने कांग्रेस के कार्यक्रमों को भी अपनाया और आंदोलन में भाग लिया। फिर 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन एक महत्वपूर्ण था, जिसने जो देश को एकता के सूत्र में बांधा। तो आप यहाँ पर ये लाइंस लिख सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान में जन जागृति में कांग्रेस की क्या भूमिका रही थी। तो कांग्रेस में जो गांधी जी के बारे में हमने पढ़ा है, कुछ लाइंस वहाँ से लिख देना और उससे पहले के बारे में हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर हम कांग्रेस की भूमिका है जो उसके बारे में देखते हैं। एक सेकेंड, मेनली आप गांधी जी वाला लिख सकते हो क्योंकि जो गांधी जी थे वो भी कांग्रेस में ही आ गए थे। बट यहाँ पर आप सबसे पहले लिख सकते हो कांग्रेस के बारे में, पहले भूमिका बना सकते हो कि अठारह सौ पचासी में राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की गई थी, जिसके कारण क्या हुआ कि अठारह सौ सतासी में गवर्नमेंट कॉलेज अजमेर के छात्रों ने भी कांग्रेस कमेटी का गठन किया। इसके बाद अठारह सौ अठासी में कांग्रेस का जो इलाहाबाद अधिवेशन हुआ, तो कौन से सदस्य आए थे, तो ये आपने शॉर्ट क्वेश्चन में पढ़ा हुआ है तो आप लिख सकते हो। इसके बाद 1918 में दिल्ली में आयोजित कांग्रेस अधिवेशन ने राजस्थान में कई यानी कि राजस्थान के काफ़ी सारे लोगों ने भाग लिया था, जिसके कारण क्या हुआ कि राजस्थान के लोगों में कांग्रेस अधिवेशन के कारण काफ़ी जनजागृति आने लगी। ब्रिटिश जो भारत व अन्य राजाओं के जो नेता हैं उनके साथ उनका संपर्क होने लग गया था। इसमें यहाँ पर नाम दिए हुए हैं तो आप दो या तीन नाम याद कर सकते हैं कि जो गणेश शंकर विद्यार्थी, विजय सिंह पथिक, जमनालाल बजाज, इन सबने प्रयत्न किया और राजपूताना मध्य भारत सभा है जो नामक एक राजनीतिक संस्था की स्थापना दिल्ली के चांदनी चौक में मारवाड़ी पुस्तकालय में की। बाद में कांग्रेस के नागपुर अधिवेशन में कांग्रेस का सहयोगी संस्था मान ली गई। इसके बाद जो मध्य भारत सभा है उसका दूसरा जो कांग्रेस अधिवेशन अधिवेशन है जो वो उन्नीस सौ उन्नीस में अमृतसर में संपन्न हुआ और जो तीसरा अधिवेशन है वो 1920 में हुआ था, जिसकी अध्यक्षता जो जमनालाल बजाज ने की थी और ये अजमेर में आयोजित किया गया था। तो इस तरीके से कांग्रेस के काफ़ी सारे अधिवेशन हुए थे एंड जो लोग थे उन्होंने काफ़ी भाग लिया था। तो यहाँ पर आप ये सब लिख सकते हैं। इसके साथ ही आप लिख सकते हैं कि अधिवेशन में एक प्रदर्शनी भी लगाई गई थी जिसमें राजस्थान के जो कृषक की दयनीय स्थिति के बारे में बताया गया था। राजस्थानी जनता का आह्वान अब कांग्रेसी नेताओं तक पहुंचा। तो राजस्थान के नेताओं के दबाव के कारण कांग्रेस ने एक प्रस्ताव पारित किया था जिसमें राजस्थान के राजाओं से यह आग्रह किया गया था कि वे प्रजा को शासन में भागीदारी बनाएं। तो आप पहले इतना लिख देना, उसके बाद जो महात्मा गांधी जी की भूमिका है आप उसके बारे में लिख देना। तो यहाँ पर जो कांग्रेस की भूमिका है इसका क्वेश्चन आपका क्लियर हो जाएगा, लगभग एक पेज का आंसर ये बन जाएगा और इतना बहुत होता है। सो आई होप आपको सारे क्वेश्चन आंसर समझ में आ गए होंगे। अगर आपको कोई डाउट है तो आप हमें comment सेक्शन में बता सकते हैं, आपका डाउट दूर कर दिया जाएगा।
अगर आप चाहते हैं कि इस लेसन को अच्छे से, यानी कि जो इम्पोर्टेंट लाइन है उस तरीके से पढ़ाया जाए, तो आप comment सेक्शन में बता सकते हैं, तो आपके लिए लेसन की भी एक वीडियो अपलोड कर दी जाएगी। सो फ्रेंड, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो please like my video, subscribe my channel. Thank you friends for watching my video. Thank you.